हाई गाईज मैं आपका दोस्त मेहमूद आपके लिए जेके एसेजबी साब इंस्पेक्टर कर सेवन्थ टापिक लेकर हाजिर हूँ प्लीज सिस्क्राइब माई यूट्यूब चैनल जेके एसेजबी मैथ्स टीचर इसमें हम कंसेप्ट देखेंगे टिक्स पी और मैथड भी कंपाउंट इंट्रेस्ट अब कंपाउंट इंट्रेस्ट हमने सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंट इंट्रेस्ट के बारे में थोड़ा पता जानते हैं आपके लिए आज मैं थोड़ा सा इंट्रेस्टिक थोड़ा सा इस टापिक में इंट्रेस्ट डालना चाहता हूं द त्रीके से वो आप तक है आप इस टेबल को कैसा याद रखते हैं या याद करते हैं आप को याद करोगे तभिए आप की ट्ररिक जौ है वो आपके आपके साथ चले गिया ग्रमाेज स्भाइय जादा तर मैने यह अब हमारे पास यहां पर देखें अगर सिम्पल इंट्रेस्ट सिम्पल इंट्रेस्ट अगर किसी निकालना हो अगर तो वह पी जर्बे आर जर्बे टी डिवाड़े हेंड़र मान लो कि आपने बैंक से क्या लिया है को श़ुह एकार कि लोऊन लिए मानलो सर भिया लिया दस पर्सेंट के भीder से अधाल आपने दस परसेंट पर इस चीज को आपने 100 रपिया लिया है अब 100 रपिय का 10% क्या हुआ 100 रपिय का 10% यही हुआ Multiply by 10 divided by 100 यही हुआ तो इस से हमारे बाइए cancel हमारे पास 10% ही आ जाएगा यह हमारा Simple Interest तो यह था एक साल के लिए अगर यही चीज तीन साल के लिए लिए हो तो हमें 3 के साथ Multiply कर दिया तो हमारे पास आजएगा 30 मतलब 30 रपिय तो अब बैंक को हमें 3 साल के बाद कितने देने इसी ल้ँआ को जो 10, 100 रपिया में हमने 3 साल के लिए लिया तो वो हमारा बन गया 30 रपिया और 130 रपिया में बैंक वाले को 3 साल के बाद वापस देना पड़ेगा यह हो गया simple interest अगर यही हमें compound interest निकालना हो तो compound interest के लिए क्या करेंगे हम compound interest में देखें आप यहां पर compound interest का compound interest में अगर हमने 100 रपिया लिया है और वो भी हमने 10% के हसाब से 3 साल के लिए है इसके लिए हमारे पास यह बन जाएगा multiply by one by 100 तो यहां से यह कैंसल यहां से यह कैंसल 10% के हसाब से उपर दासी रहेगा हमारा तो 10 वन्जा 10 यह हमारा आगया एक साल के लिए अब यह आया है compound interest का एक साल का 10 रपिया अब दूसरे साल का compound interest का जो rate है वो हेंडर्ड पे नहीं अब 100 रपिया हमने लिया हुआ था हेंडर्ड भी हमने लिए थी और 10 रपिया एक साल का हो गया है और दूसरे साल अब वो 10 प्लेस हेंडर्ड वो जो loan हमने लिया हुआ सो का वो सात में रहेगा हमारे पास बन गया 110 110 अब जो interest rate पड़ेगा वो अब दूसरे साल में जो पढ़ने वाला है है वो 10% के असाप से 110 रपे बढ़ेगा तो यहां से हमारे पास यह 0 cancel यह 0 cancel यह से यह 0 cancel यह से यह 0 cancel तो 11 1 वान एथ 11 THE 11 तो हमें دوسरे साल 11 रपे बढ़ेंगे दوسरे साल 11 रपे उस साल 10 रपे हो चुका है और दूसरे साल 11 रपे अब वो मिलकर दोनों पहले साल का लिए व्ष्ट रिम को वह 21रुए दिना है तो दो सब्सक्राइब यह 9 साल झाल सब्सक्रायबग़भ्य 116 Еще bob 210 पारी प्पर ब्याज़ भी पढ़ अब वो टोटल होगे है 121 अब जो हमारा तीसरे साल का जो पढ़ने वला है वो पढ़ने वाला है 10% के हныब से 121 पर और 10% को हम ऐसे लिखते हैं यहां से यह वennis V यहां से जिरो क्न्सल। अब हमारे पास 121721 यहां से 2005 करें तो हमारे पास 12 अ पैसा तो हमारी पास हां जायेगा इतोम हमारे पास यह बनगे घो हमारा जो केंसल हुआ हो यह और एक स्था मेंन दोसरे में यह उड़ा स्टाओं सॉड़ानर में याओं पाné कम आए वार दस वारामपायस और हमारे पगात 63 रपे 10 पैसे 33 रफे दस पैसे हमारे पास जो कम पॉण्ट इंट्रेस्ट पर जो हमारे पार इंट्रेस्ट पढ़ा और 33 रपे दस रपे बढ़ा है मतलब हमें तीन साल के बाद 02bbu या तो बापस देना है बेंक बट 33 पर 10 पैसे, 7 में देने हैं, हमारे पर, simple इंटरेस्ट में, 30 प्य देने परे, और compound interest पर पैंटरेस्ट पर इंटरेस्ट पड़ा, उस पर Zuruf हमें 33 पर 10 पैसे, फाल्न तरी में देने अब इसी कोशन को हम ले लेते हैं दुबारा, एक फार्मुले पर, एक शाट ट्रिक्स पर जिसे जिसके लिए आपको इन वैलियू की ज़ूरत पड़ेगी, इस टेबल की ज़ूरत पड़ेगी, आपको ये टेबल जज्याद रखना पड़ेगा, अब मैं आपके लिए ले अब इसको simple में कैसे करेंगे हम क्या करेंगे पी जर्बे डिवाइड़ भाइंडर्ड ये हमारे पस फार्मॉला रहेगा ये हमारे पस ट्रिक्स रहेगी फार्मॉले की अब मैंने आपको अभी भी कहा कि आपको यहां पर एक यहां पर डालने पढोड़े का डालने पढ़ेगी आपको 10 PTC के खावते 3 साल का ठीबल में आपको याद रखना पढ़ेका के इसका क्या वैलिव ही थी तेन साल पर 10 परिजेंट के शार fortunately मैं आपको दिखाई देता हूं यहां से यह देखो टेबल दस परसेंट के हסाब से 10% के हसाब से हमारे पस जो तीस्रे साल पर हमारे पस जो वैलियू पड़ी थी थरी एयर्स की वो थी हमारे पस 33.10 ते 32.10 यही चीज यही चीज मैं आपके लिए यहां पर समझाने वालों कि आपको वह याद रखनी है तीन साल कि यहां पर आएगा 333.10 यहां पर यह आजाएगा हमारे पास अब क्या करना है हमने जो पी हमारे पास 100 multiply by 33.10 और divided by 100 यह हैंडर से यह हैंडर कैंसल हो जाएगा हमारा अंसर 33.10 आ जाएगा मतलब इतना शार्ट ट्रिक्स हैं हमारे पास मैं आभी समझा रहा था आपको समझाने में इतना टाइम लगया अगर यह वह समझाता ना अगर आपको मैं यह डिरेक्ट फार्मुला डाल कर यह करता तो हमारा 33.10 अंसर आ जाता है तो यह थी आपके लिए शार्ट ट्रिक्स आई होप आपको यह समझाए होगी प्लीज मेरी चैनल को सिस्क्राइब करें लाइक भी करें और शेयर भी करें थैंक यू मैं ऐसी वीडिया शार्ट ट्रिक्स आपके लिए लाता रहाँगा ओके गुडबाए